हाय चैम्प्स, मैं आपका दोस्त ये सुनील आपके सामने आया हूं FM sm की स्ट्रैटेजी लेकर फॉर our सितंबर एग्जाम। दोस्तों, I am expecting कि आपने 31 जुलाई या मेजॉरिटी मैक्सिमम 10 अगस्त तक आपने अपना पहले बार सारी क्लासेस कंप्लीट कर ली होंगी, चाहे आप मेन बैच से पढ़ रहे हैं, रेगुलर से या फास्ट ट्रैक से, किसी भी बैच से कर रहे हैं। Because बेटा उसके बाद आपके पास सिर्फ एक महीना बचता है हमारे एक सितंबर एग्जाम के लिए। तो दोस्तों अब बारी है हमारे रिवीजन की। देखो दोस्तों, हमारे को FM और sm का बाइफर्केशन है। FM हमारा पूरा का पूरा प्रैक्टिकल पार्ट में रहेगा, sm कंपेयर टू हमारा थियोरेटिकल पेपर है। तो अब दोनों की स्ट्रेटेजी में थोड़ा सा डिफरेंसेस रहेंगे। पहले हम प्रैक्टिकल यानी कि FM की बात करते हैं। देखो भाई, FM हमारा काफी स्कोरिंग पेपर है। ऑल्दो इस बार मई के पेपर में इंस्टीट्यूट ने हमें धप्पा कर दिया और पेपर थोड़ा टेक्निकल बना, जिस वजह से FM के पेपर में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत भी आई, बट it's fine. मैं हमेशा बोलता हूं बेटा, पेपर किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी टेक्निकल बन सकता है, इसीलिए हम हमेशा आपको बोलते हैं फोकस ऑन द कॉन्सेप्ट्स, क्योंकि इंस्टीट्यूट आपको कभी ये नहीं कहता कि यही 10 क्वेश्चन है जिसमें से पेपर आएगा, वो आपको कॉन्सेप्ट सिखाना चाहता है। Because जब हम रियल लाइफ में जाते हैं तो हमारे कॉन्सेप्ट काम आते हैं, वहां पर situations again all together different होती हैं। सो इसलिए we should focus more on concepts. तभी जब हम पहली रिवीजन करें तो बेटा सबसे ज्यादा फोकस आपके कॉन्सेप्ट्स पर होना चाहिए कि आपको क्या सारी बातें अच्छे से क्लियर है। अब इसके लिए आप अपने सेल्फ नोट्स यूज कर सकते हैं जो हमने क्लासेस में आपके साथ बनाए हैं, या फिर आप समरी नोट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं जो मैंने आपको हर चैप्टर के बाद दिए हैं, या फिर आप बेटा मैराथन वीडियोस का भी यूज कर सकते हैं। मई 24 के लिए हमने बेटा मैराथन FM की 3 पार्ट्स में डाली थी, 2 में FM है और एक में sm है। तो FM के अंदर बेटा हमने आपके साथ सबसे पहले हर चैप्टर के कॉन्सेप्ट डिस्कस करे हैं, then उसके बेटा क्वेश्चंस की बारी हमारे पास आती है। तो ये ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल है, आप इसका भी यूज कर सकते हैं यहीं पर। दूसरा बेटा आपको जो क्वेश्चंस है उन पे बात करते हैं। क्वेश्चंस में बेटा आपको क्लास वर्क और होमवर्क बेटा दोनों करने हैं। जी हाँ, पहली बारी में बेटा दोनों। देखो मैं मान के चल रहा हूं आपके पास 30 डेज का टाइम है अप्रोक्सीमेटली और 3 सब्जेक्ट है। अपन तो यही मानेंगे बेटा आप एक ग्रुप देना है, क्योंकि अभी 2 ग्रुप देना प्रैक्टिकली पॉसिबल भी नहीं होगा। हमने पहले भी ये वीडियोस में आपको बोला है। तो आपने बेटा अगर एक ग्रुप के लिए तीन थर्टी डेज है तो आपके पास बचे 10 दिन एक सब्जेक्ट के लिए। 10 दिन में अपन ब्रेकअप कर देते हैं 6, 3 और 1 का। तो पहली रिवीजन 6 में, दूसरी रिवीजन 3 में, एक दिन में बफर का मान रहा हूं। अगर आपके पास बफर बचता है तो बेटा इसमें आप एक मॉक टेस्ट और दे सकते हैं, या फिर आप इसमें बेटा एक बार और शॉर्ट रिवीजन कर सकते हैं एग्जाम से पहले जिस प्रकार से होगी। तो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन तो 6, 3, 1 का रेशो अपने पास रहेगा। तो पहले 6 डेज में बेटा आपको सभी कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चन, क्लास वर्क, होमवर्क सारे और एमसीक्यू।
अब बेटा अगर मैं बात करूं होम क्वेश्चंस की, तो बेटा क्वेश्चंस आपको मान के चलिए 25% क्वेश्चन आपके एक चैप्टर के अपने हाथ से करके देखिए और बाकी क्वेश्चन आप बेटा ऑडिट करिए। ऑडिट करने के लिए आपके सामने क्वेश्चन और सॉल्यूशन बेटा दोनों होंगे, तो क्वेश्चन पढ़िए, सोचिए इसमें क्या होगा और सॉल्यूशन से वेरीफाई कर लीजिए। इससे एटलीस्ट आपकी नजरों में बेटा क्वेश्चन एक बार गो थ्रू हो जाता है तो दिमाग में वो रिटेंशन पावर बढ़ जाती है। सो, इसीलिए ये वाला पार्ट काफी इंपॉर्टेंट है। अप्रोक्सीमेटली 25% क्वेश्चन यहां पर आपको हाथ से करके देखने चाहिए अगर समय आपका अलाउ करता है तो, ठीक है बेटा। उसके बाद जब आप पहली रिवीजन करें तो क्वेश्चन में जो डिफरेंट पॉइंट्स हैं या आपको जहां जहां पर दिक्कतें आई हैं बेटा उन क्वेश्चंस को आप मार्क कर लीजिए कि यार ये ये क्वेश्चन है जहां पर मुझे दिक्कत आई है, तो let's mark them so that next time हम इसको दोबारा से रिवीजन करें तो इन्हीं क्वेश्चंस को करें, बाकी तो सिंपल थे वो तो पहली बार में ही हो गए। इसके अलावा बेटा आपको आरटीपी एमटीपी मई 24 और सितंबर 24 का कवर करना है। मई 24 का आरटीपी का वीडियो ऑलरेडी पड़ा हुआ है, इनकेस अगर आपको कोई दिक्कत आती है सितंबर वाला वीडियो बेटा जल्दी आ जाएगा। इसके अलावा पीवाईक्यू कवर करने हैं, तो ये चीजें बेटा हमने आपके साथ क्लास में भी रहती हैं क्योंकि ये लेटेस्ट आई थी तो ये अभी कवर्ड नहीं है, इसके लिए हमने यूट्यूब पर कंटेंट डाला हुआ है तो आप इसको जरूर कर लें। इसके अलावा बेटा सेकंड रिवीजन के बारे में चले तो हमारे को अगेन कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन पे फोकस। अब क्वेश्चन कौन से करने हैं सर? ये क्वेश्चंस वो करने हैं जो आपने मार्क करे थे फर्स्ट रिवीजन में। तो जो आपने बेटा फर्स्ट रिवीजन में मार्क करे थे बस उन्हीं क्वेश्चंस को एक बार दोबारा देखें और उनमें से भी समय अगर अलाउ करता है तो कम से कम कुछ क्वेश्चंस अपने हाथ से जरूर करके देखें। तो I would say her chapter में से एक एक क्वेश्चन जो आपको लगता है इसमें सारे कॉन्सेप्ट कवर हो रहे हैं, मेजोरिटी कवर हो रहा है बेटा, वो एक जरूर करके देखें, उससे कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा अप हो जाता है। इसके बाद जैसे ही आप सेकंड रिवीजन कंप्लीट करें एक सब्जेक्ट की, मेक श्योर उसका मॉक टेस्ट दें। अब बेटा मॉक टेस्ट ऐसे मत करना कि आपने पहले अकाउंट्स का करा, फिर आपने लॉ, या आपने पहले कॉस्टिंग करा, मैं ग्रुप टू की बात करूं, फिर आपने ऑडिट पढ़ लिया, FM पढ़ लिया, अब आप कहते हो मैं कॉस्टिंग का दूं। नहीं, जैसे ही कॉस्टिंग का रिवीजन खत्म हुआ, मान लो आज शाम को रिवीजन खत्म हो रहा है तो आज तीन घंटे बैठ के मॉक टेस्ट दे दिया, क्योंकि बेटा पेपर में जाने से पहले भी आप इमीडिएटली पढ़ के ही जाओगे, तो इसीलिए आपको यही स्ट्रेटेजी रखनी है, क्योंकि आप अगर एक दिन बाद दो दिन बाद दोगे तो आपको आधी चीजें स्किप हो जाएंगी, मॉक टेस्ट देख के और घबराहट हो जाएगी। तो इट्स बेटर कि आप इमीडिएटली उन चीजों को करें, तो अपने मॉक टेस्ट अच्छे से करें। इसके अलावा बेटा आप क्वेश्चंस आइडेंटिफाई कर ले लास्ट डे रिवीजन वाले, कि मेरे को लास्ट डे में जो बहुत ही दिक्कत वाले क्वेश्चन है उनको एक बार कर ले, ठीक है बेटा। ये तो हुआ हमारा FM का part. Again I am saying question पे कॉन्सेप्ट पे फोकस, बिकॉज बेटा एग्जाम में क्वेश्चन नया बन सकता है।
अब बात करते हैं हमारे सेकंड पार्ट यानी कि एसएम की। बेटा इसमें देखो बेटा, एसएम की रिवीजन के लिए बहुत सिंपल सी टेक्निक्स हैं। हमने आपके साथ क्लास में नोट्स करी हैं, तो आप उन नोट्स का इस्तेमाल कर सकते हो या जो मैंने मैराथन नोट्स डाले हैं बेटा उनका इस्तेमाल कर लीजिए, दोनों में से कोई भी कर लीजिए। बेटा इसको रिवाइज करने का एक सिंपल सा तरीका बताता हूं। सबसे पहले जो आपके पास नोट्स है आप उन्हें एक बार रीड कर लीजिए। अगर आपका मन करे रीड करने का तो कर लीजिए, नहीं तो मैंने इसका ऑलरेडी मैराथन बेटा डाला हुआ है। मई 24 के लिए मैंने FM sm का मैराथन डाला था, तो उसका पार्ट थ्री है, उसका पार्ट थ्री है। पार्ट थ्री में हमने पूरा SM approximately seven hour forty five minutes में कवर करा हुआ है। टाइम स्टैंप वहां पर लगे हुए चैप्टर वाइज। तो आप बेटा उस मैराथन को कम से कम दो बार सुन लीजिए। आप जब उस मैराथन को दो बार सुन लेंगे तो आपको हर चैप्टर के पॉइंट्स ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे। ठीक है बेटा। बट अब एग्जाम में जब हमें आंसर लिखना पड़ेगा तो we have to use our keywords. हम ऐसा नहीं है बेटा कुछ भी लिखेंगे, हाँ हम अपनी लैंग्वेज यूज कर सकते हैं, but we have to make sure कि हम इंपॉर्टेंट वर्ड जरूर लिखें। उसके लिए बेटा उन्हीं नोट्स में या मैंने आपको क्लास में स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट वर्ड्स वाले ही कंटेंट सारा दिया हुआ है, तो आप बेटा उन्हीं कीवर्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी राइटिंग के लिए, एग्जाम के लिए। तो भाई इसको याद कब करना बेटा, सेकंड रिवीजन के समय, जिसको हम आप बोलते हो ना कि मेरे को याद रखना है, तो फर्स्ट रिवीजन में याद मत रखिए, इसको बस एक कहानी की तरह सुनिए कि हाँ यार ये एक कहानी है, हर चैप्टर में एक कहानी है, हर चैप्टर में एक कहानी में एक पात्र है, एक किरदार है जो हमें समझना है, हर चैप्टर के अंदर कोई ना कोई एक किरदार है जो हमें समझना है, तो जो सब टॉपिक है वो आपके किरदार बन जाएंगे। आप बस उसको अपने दिमाग में रखिए। जब आप सेकंड रिवीजन करेंगे तब आपको इसके की पॉइंट्स को याद करना शुरू करना है। आप पहली रिवीजन में याद करके भी कुछ नहीं करेंगे। एसएम पढ़ने के लिए बेटा एक सिंपल सी और टेक्निक बताता हूं। जैसे ही मान लो आपने एक डेढ़ घंटा पढ़ लिया, मैं एक घंटा भी बोलता हूं, डेढ़ घंटा डिपेंडिंग अपॉन टॉपिक अगर बीच में है तो, जैसे ही एक से डेढ़ घंटे के बीच में आपका टॉपिक खत्म होता है, उसके बाद आप बुक को या जैसे भी आप कर रहे हो उसको क्लोज करिए, नोट्स को। बेटा अपने आप सोचिए कि लास्ट वन आवर में आपने क्या-क्या पढ़ा, उस टॉपिक में क्या-क्या किरदार थे, कौन-कौन से पॉइंट्स थे। आंखें बंद करके अपने आप सोचना शुरू करिए। आप यकीन मानना अगले पांच मिनट में आपको वो डेढ़ घंटे का कंटेंट याद आ जाना चाहिए। अगर याद आ रहा है इसका मतलब आपने फुल कंसंट्रेशन से पढ़ाई करी है, जो बहुत बढ़िया है। और ऐसे करेंगे तो आपकी जो रिटेंशन पावर है वो और ज्यादा बढ़ जाती है। और इनफैक्ट वो पांच मिनट में याद करने के बाद उसके शॉर्ट शॉर्ट हेडिंग्स आप लिख लीजिए एक पेपर पे, एक रफ पेपर लिख के बस लिख लीजिए, अच्छा मैंने पहले ये पढ़ा, फिर ये पढ़ा, फिर ये पढ़ा, एंड सो ऑन।
इससे क्या होता है बेटा, आपकी जो रिकॉल वाली मेमोरी है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाती है। फर्दर बेटा इसमें भी जैसे मैंने FM में बोला मॉक टेस्ट जरूर देना है, मॉक टेस्ट देकर आपको आपकी स्पीड पता चलती है, सारी बातें। मई 24 में SM का पेपर वाज क्वाइट नॉर्मल सा, बहुत नॉर्मल सा पेपर था, डायरेक्ट क्वेश्चन थे तो आराम से था। FM का पेपर बिट ट्रिकी था, बट दोनों का कॉम्बिनेशन काफी अच्छा रहा। सो दोस्तों यही रहेगी आपकी स्ट्रेटेजी आपके अपने सितंबर के लिए। ऑलराइट दोस्तों, सो एज आई से पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें, क्योंकि बेटा अंत में सिर्फ पढ़ाई काम आओगी। सो, अब अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, अच्छे से पॉजिटिव माइंडसेट के साथ पढ़ें, अपने नेगेटिव दोस्तों से थोड़े टाइम दूर रहें, ये जनरल बातें हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं इस बार आप अपने एग्जाम्स में करेंगे एकदम तबाही, एकदम धमाल, और इस स्ट्रेटेजी को यूज करिए सो that आप अपने एग्जाम में एकदम सफल हो पाए। ऑलराइट दोस्तों, चलिए wishing you all the best, bye bye दोस्तों।